आज जी सुन्योची तिम्ती ब्रकति से योद्यापुरी का विकास हो रहा है वह प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सक्ते और दूर दरिस्ता के बिना संभव नहीं था कुछ वर से पहले एक कल्पना से परे था क्योद्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर क भी तर चार लेन की सड़कें होंगी कि सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या, आयुस्मान अयोध्या, स्वच्छ अयोध्या, सक्सम अयोध्या, सुरम्य अयोध्या, सुगम्य अयोध्या, दिव्य अयोध्या और भव्य अयोध्या की रूपें पुन्रद्धार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विकास के लग रहे हैं राम जी की पेड़ी नया घाट गुपतार घाट ब्रह्म कुंड भरत कुंड सूरज कुंड विभिन्न कुंडों के काया कल्प संग्रक्षन संचालन रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेन परंपरा की कल्चर में पिंक कराई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेन वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भौश्यकी जरुतों को देखते वे आधनिक पैमाने के अंसार सभी इनी नगरी को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेड़ा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पुरी अयोध्या में विश्वके सनातन आस्तावानों संतों प्रयटकों सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने क्यों इसे अग्रसर किया जा रहा है यह एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है यह उस विश्वास की विजय है जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन्द मेंगिकार किया गया है यह लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है भारत के गौरव की प प्राण प्रतिस्था का समारो भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को संब्रस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है से राम जन्भुई मंदिर की अस्थापना भारत की सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुष्थान है यह राष्ट मंदिर है निसंदे सी रामल